मेहर मेलोडी म्यूजिक सेंटर आपका स्वागत करता है देखिए अभी मैं इस पार्ट में आपको संगीत का बहुती मुख्य अंग इसकी जानकारी रखना हर किसी को जरूरी है उस चीज का वारे में आपको मैं समझाओंगा इसको कहते हैं रिलेट्व मैनर रिलेट्व मैनर का निर्मान कैसा होता है इसका क्या कानून है क्या काइदे हैं यह सब चीज़ हम आपको समझाएंगे सबसे पहले समझेए कि गाना या तो मेजर स्केल में होता है या तो मैनर स्केल में होता है जो minor scale में गाना है उसको आपको बजानी के लिए अगर आप ये relative minor का ज्यानकारी रखते हो तो आपको बजाना बहुत ही आफसान हो जाएगा कोई दिक्कत न जाएगा ये relative minor scale के बारे में आपको समझाने से पहले दो छोटी-छोटी बातों को ज्यानकारी आपको देना बहुत देलूरी है वो ये है पहला इन्वर्शन किसको कहते हैं दूसरा degree of scale किसको कहते हैं ये जो चीजों के बारे में आपको उन्जानकारी दें क्योंकि आगे चलकर आपका जो relative minor का जो काड़ बनता है वो काड़ का inversion होता है वो inversion के अगरा माँ आपको वह inversion के बारे में अभी नई समझाएंगे तो वो चीज आपको समझ बने आएगा इसलिए मैं पहले पहले इसका संशिप्त परिचय आपको मैं करा दूँगा देखिए सबसे पहले inversion उसको कहते हैं जो अध्रा बदली तबदीली एक स्वार यहाँ है उस स्वार को उस जगा ना होकर दूसर जगा को सिर बढ़ जाना इसको inversion कहते हैं अब जैसे देखिए अब यह है C major C E G इस C major card है यह इस ट्राइट है यह root note है यह major third है यह perfect fifth है यह C major card है अब है मैं इसका first inversion लगाता हूं तो यह जो G note जो ना याना इसका fifth note हम यहाँ ना लगा कर आप यहाँ लगाएंगे hard हो ही है स्वर हो ही है लेकिन तान बड़ गया आप यहाँ लगाए तो ओ भी G है यहाँ लगाएंगे तो ओ भी G है यह इसका जरूरी इसलिए है ऐसा लगाने जरूरी इसलिए है अभी मैं आपको समझाओंगा अब देखिए जो एक स्वर आपने उदर से यहां तक पीचे किया आगे से पीचे किया इसको कहते हैं पस्ट इनवर्शन इसको कहते हैं फस्ट इनवर्शन इसके बाद जो है अब यहां दो स्वर को भी फीचे कर देते हैं तो इसको सेकंड इनवर्शन वर्शन जैसा का मतलब ये होता है स्वरों को अगला बदली करना ऊपर का जो स्वरों को मिषेकर आप संपूचेंगे कि इसकी जरूरत है तो अब यह मैं आपको समझाते तो मिशाल की तौर पर ये गाना मैं आपको बजाओंगा उसमें ये कार्ड इन्वर्शन कार्ड लगाना क्यों जरूर मेरे यहां रुका, कार्ण बड़ते रुका, आप में कार्ड ऐसा लगा हुगा, तो यह हाई हो जाएगा, उसको में क्या कर दो, ऐसा लगा है, मौजों की रवाणी है देखेगा, मैं गाना बजा रहा हूँ, तो इसमें अमारे यस स्वर पर आगे मेरा कार्ड लगाने का महोल बनता है, अगर अम इस स्वर को इसमें इसमें शामिल कर लेते हैं, तो यह तो इस से उंचा है, वो म्याच ने करता है, तो इसमें क्या करना है, जहां से आप कार्ड ल इस तरह, जब आप गाना बजाते हैं, खार्ष लगाते हैं, तो उसमें जिस वक्त पे आपको कार्ड लगता है, वो बाकी स्वर उससे सब पीछे रहना चाहिए, कभी-कभी एकाद वो नजबिक का स्वर जो ताज नोट जो है, वो शामिल कर सकते हैं, लेकिन फिप्त नोट अगर आप उपर का लगा देंगे तो हाई हो जाएगा, तो आपको मैच न इनवर्शन का मतलब यह है, कि गावना बजाते समय, अगर आपको जिस स्वर पे कार्ड लगाना है, अगर उस स्वर का उपर का स्वर उसमें शामिल कर देंगे, तो वो उन्चा हो जाएगा, वो नहीं ची रहेगा, इसलिए क्या करना पड़ता है, उससे नीचा बागे वो इस वर, इस वर का नीचे जहां मिलता है, वहाँ आपको इस्तमार करना हो, जैसा देखिए, एक प्यार का नगमा है, इहां रखका मजड़िदे, इसको ना लगा कैम इसको लगा है, देखिए, मेर भी इहां से कार्ड लगाना है, इसको लगाना बोलो तो ऐसा, देखिए था, ऐसा, लेकिन ये मैच बहुत उंचा हो जाता है, काफी उंचा हो जाता है, फिर उसके लग जा कर रहे हैं, फिर आब उसको नीचे आए, इसको कहते इहां, इस तरह कोई भी कार्ड को आपको उसका आवाज की साबसे, जहां से आ आप लगा रहे हैं, यहां पर आपको काड लगाना है, तो वो जो बागी स्वर्जो है ना, उनका नाद जो है, इन से नीचे होना चाहिए, उसको उपर नहीं होना चाहिए, उपर होने से काफ मैच नहीं करेगा, आप पार एक्जाम पर लेगिए, जिंदगियों, कुछ भी नहीं, जिंदगियों, कुछ भी नहीं, तेरे मेरी कहानी है, एक प्यार का नगुमा है, इन वर्ष्टन इसको कहते है, कि यहने, आवाज को मैच करना, जैसा आप जैसा गार है, उस गाले का जैसा स्वर का नाध है, उस नाध से आपको कार्ड लगाने वाला नाध भी मैच करना चाहिए, इसको कहते हैं इन वर्ष्टन, उसके लिए अगर एक स्वर ने आपने पीछे किया, तो उसको पस्त इन कहते हैं, अगर आप दो सवर आपने पीच्छा किया, तो सेकंड बर्शन कहते हैं, अब कुछ भी आप नहीं कैसी इसा कार्ड लगा दिया हो तो स्ट्राइट कार्ड है, कार्ड में हमेशा ध्यान रखियागा, मेजर कार्ड में, पहला सवर को जहां से कार्ड शुरू होता है, उसको बोलते है रूट नोट, रूट नोट, ये इसका रूट नोट है, ये इसका मेजर ताइड, ये इसका फैर्फिक्टिट, अगर ऐसा लगाए तो भी रूट नोट मेजर ताइड, पैर्फिक्टिट, ऐसा लगाए तो भी रूट नोट मेजर ताइड, पैर्फिक्टिट, वोई बात हुई, बस चिरब कि इन्वर्शन हुआ, इसको कहते हैं इन्वर्शन, संशुप में हमने आपको समझाएगे, इसके बाद डिग्री आप स्केल की से कहते हैं, वह हम आपको समझाएगे, दूसरी, हम आपको डिग्री आप स्केल का बारे में समझाएगे, जैसा एक स तो उसका वेवरा हम आपको देंगे, क्योंकि ये रिलेटिव मैनर समझाने से पहले, इसका थोड़ा बहुत ज्यानकारी दखना निहायत जरू है, देखे सबसे पहले, सी स्केल में हम आपको पूरा वेवरा देंगे, ये है सी, इसको की नोट कहता है, ये फैरफेक्ट नोट ह ये उपर को कारव है, ये है माइनर सेकेंड, ये मेजर सेकेंड, माइनर ताइड, मेजर ताइड, परफेक्ट फिप्ट, आप सारी, परफेक्ट फोर्थ, आपमेंटिट फोर्थ, परफेक्ट फिप्ट, माइनर सिक्स, मेजर सिक्ट, माइनर सेवेंथ मेजर सेवेंथ फिर आपके इस तरह जो है बारा स्वर होते हैं और ओपर का साको भी अगर मिला लेते हो तेरा बनता है एक दो तीन चार पांच यह साथ आठ नौ दस गैरा बारा तेरा तो यही स्वरा है तो पहला है वही स्वरा कर रिपीट है इसलिए असर म 理े डू महिनर क्या है रिलेड़ू महिनर से हमें क्या लाब है रिलेड़ू महिनर कैसा बनाइजाता शॉपाद है कली ग्राधा आपको स्वकंति होगी हो बहुत अपर उपयोही वहा जैसा पर एक्जामपल है यह सी मीजर नियए डिक्र मेजर स्केल है इसमें क्या है कि नोर मेजर सेकेंड मेजर तर्ड परफेक्ट फोर परफेक्ट फिप मेजर सिख्ट मेजर सब्सक्राइब यह आया आप रिलेटिव माइनर बनाने के लिए यह मेजर सेका छाठा स्वर सिख्ट नोट यह एक दो तीन चार पांच यह यह शाठा तरह यह दा सारी का मापा दा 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 से लेकर और अपिर अगला दा अकर आप बजा देंगे तुसका रिलेटिव माइनर पहन जाता है देखे कि दिखिया जो सी में स्वर है वोई स्वर उसका रिलेईटू मैइनर में भी आता है कोई बाहत से कोई नया स्वर इसमें नहीं आता है कहने के ताथ पर यह है जो मेजर स्केल में स्वर है वनीस स्वारों का सहाइता से एक नया स्केल का निर्मान होता है, उसको कहते है thing yani, को कि अब रहुत किस्छा आप गुटियों ही बात्रों के पीचे करने से इसका जो इपनल जाता है जो मेजर है में और मैंई वे इस अधल Emmanuel हो ज재ता है इस तरह में जाता है। तो कहने मतल Но कि यह का बंतल्ब है मेजर स्केल का चाटा स्वर अगर और आप 되어 जांगे वह हश्पूर करेंगे अगला जेहां तक है वहां तक अब जाएंगे तो यह जो है रिलेटू माइनर स्केल बन जाता है इसका रिलेटू का नाम इसलिए रगाया रिलेटू के मतलब क्या है उसका सगी संबंदी उसका रिष्टेदार उससे कुछ संबंद है कुछ रिलेशन है सी मेजर स्केल में किसी प्रकार का काला सीडी नहीं आता है सभी सफेद है तब इसका रिलेटू माइनर जब हम बजाते है इसमें भी सभी सफेद है कोई काला नहीं देगे मेजर बजा रहा हूं सी मेजर अब इसका रिलेटू माइनर बजा रहा हूं सी मेजर में कुछ सी प्रकार का काला सीडी इस्तमाल नहीं हुआ उसका रिलेटू माइनर भी नहीं हुआ जो सभर सी मेजर स्केल में हैं वो इस वर व कुछ अलाला बनी करके अबने बजाया तो उसका रिलेटू माइनर बन गया इसलिए रिलेटू कर नाम दिये जाता है समझे तो अगर वालेजे, किसी स्केल में तीन शार्प आते हैं यानि तीन कारा सीड़ी उसमें लग जाते हैं उसका रिलेटु माइनर जब आ बजाएंगे तो वोई तीन उसमें भी आएगा वोई तीन उसमें भी आग देगे हैं ये मेजर में तीन शार्फ बाता है अब इसका रिलेट्व माइनर ये अफ शार्फ है वही तीन शार्फ में है उसका रिलेट्व माइनर जो बजाता है जो मेजर स्केल में जो शार्फ है जो सीडिया है जो स्वर है वो इस वर्वों का प्रयोग से उसका रिलेट्व माइनर स्केल बना तो इसली इसको कहते हैं रिलेट्व माइनर अगर आपको कोई गाना अगर माइनर में है और आपको बजाना है तो जहां से आपको बजाना है यह किसका रिलेट्व है यह किसका रिलेट्व माइनर आप जान सीड इसमें कॉम सा सवन लगेगा कॉम सा नहीं लेगा इसका डूनने के जरुवत में बड़ेगा आप ना आप ही आप समकुच तीक हो जाएगा आच आप देखीगा दूसरी बात यह है एक और शार्टकट में अजय क्या है अगर किसी स्वर का आपको रिलेटिव मैंनर को जा आई मेंद मेंद के दूद्ध को होतला है हम आई इसा बजाने से सी मेजर हो गया इसको शोड़ के यहां पे आंगे दरवाया है और ही तरह यह होते इस तरह भी आपा किसी स्केल की सीभी स्केल का रिलेट सूर जान सकते हैं तो यह जैज मर्सट्र तो फ़ारे का , Er J नो फ़र नीमन की तुग्गजैubscribe डोडर है एन फ़नी मेजर होता है यह मेर्ड का शुसके हैज कर दो आगे लेख जाए यह तरीका आपका अपना सकते हैं कुछ नहीं कही से भी भजाये उसको जो पांच मास्वार जो है वह पांच मास्वार को दो सीट्याँ आगे रहिए देज़से धर देखिये यह बजाया यह पांच बाउस हो रहा है आगर इसको हमने यहां ते लगा है यह फ़त मैंड रोगे यह फ़त मैंड रोगे इस तरह आप जान सकते हैं बस ध्यान रखने हो रहे बाब पहले मेजर कर्ड बजाईए पाला प्रूट मेजर तर्ड और परफेक्ट फिप्त रोट को वहां से उंगले अठाके दो सीड़ी आगे जाईए जाने साब कर रिलेट्व मैंड उस के इस स्केल का रिलेट्व मैंड बन जाता है कि अधकर मदा में आपको बता है महां यह सी मेजर है थे कर दिया यह यह मैंन थार नहीं हो इसा करने से यह मैंड तर्ड है यह मैंड थार यह पार्फेक्ट फित करें एस तरह बन जाता है इस तरह किसी भी स्केल में आपको उसका रिलेटिव माइनर को बहुत आसानी से आप पता लगा सकते हैं वो जंजब नहीं और एक और सरल तरीका है आप जिसे कानून काईदे कि सबसे इसका छटा सोट जाना चाहिए यह एक दो तीन चार पांच है यहां तो देखिए इससे एक, दो, तीन, चार स्टर पीचे जाएंगे ओहां भी यह है लिपो सिर सोट यहां भी हमको मिलता है यह हमारा सी है इसका रिलेटिव माइनर को हमको पता लगाना है पता रखना तो हम कैसे करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छाटा स्वाज में हम आया, इतना जहिएट ना होकर, एक, दो, तीन, चार, चार स्टप पीछ आएंगे, तो भी आपको यह महिन दाएगा, जानकारी करने से, आपको गाना बजाने में बहुत, सुविधा हो जाएगी, आचा, आप देखेगा, मैं आपको हर स्केल का बारा स्केल होते हैं, बारा स्केल यह ऐसा है कि C सबसे पहरा है, उसके बाद इसका पांचमा स्वार G, इसका पांचमा स्वार D, इसका पांचमा स्वार A, इसका पांचमा स्वार E, इसका पांचमा स्वार B, इसका पांचमा स्वार F, इसको बोलते हैं सबसे सर्क्लाफ होता है यह इसका चौटाव सवार बजाना। मां परे एक मेजर स्केल बजाओंगा, मैं क्या करना देखिए उसका रगले जो मैंने पता लगाना करी एक दो तीन चार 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 पीछा आया C मेजर एमें C मेजर एमें C मेजर एमें अच्छा इसके पाद G G मेजर बजाओंगा इसमें एक काला सीडी आता है एक दो तीन चार यी मैनर आता इसका रगले इसमें भी वह एक काला सीडी आएगा वह एक दो तीन चार पी आएगा इसके बाद आजाएंगा हम D मेजर इसका एक दो तीन चार B B मैनर देखे D में दो शार पाया दो काला सीडी आया इसमें भी दोनों आया इसका B मैनर बजाएंगे तो उसमें भी है यह समझ भी जाएंगे जो मेजर स्केल में स्वरा है वह स्वर उसका रिलेट्व मैनर में जाएंगे इसने उसको रिलेट्व कहा जाता है अब इसका बाद हो गया हमारा इए इए देखे इए यह सर यह यह देखे यह में तीन शार पाता है तीन आता है देखे यह आया यह दोनों आया इसका रिलेट्व मैनर है एक दो तीन शार यह शार यह शार यह शार यह शार यह शार में भी वह ही तीन आया कि देखे हाँ एक बात जान रखियेगा स्वार आगे पीछे हो सकता है लेकर आए ही होई स्वार अच्छा ये की आवाज का दो स्वार आया तो उसको एक की गिनना पड़ेगा जैसे पर एकजांपर यह यह भी आ रहा है यह भी आ रहा है लेकिन दोनों मिला के एक की कुप बिंती करना पड़ेगा दो दो नहीं आच्छा अब हो गया है उसके पाद ए मेजर इसका वाइन टू त्री फोर जी शाप इसका उसके पाद बी मेजर वाइन टू त्री फोर जी शाप और ए फ्लैट इसके पाद आपका है एफ शार्प एफ शार्प मेजर इसका रिलेटिव मेजर वाइन टू त्री फोर देखे एफ शार्प का रिलेटिव मेजर एक, दो, तीन, चार इफ रैट और डी शार्प यह हो गए आपका सर्कला फिप्ट का मेजर स्केल और उसका रिलेटिव मेजर आप देखेएगा सर्कला फोर्थ देखेए उसमें सबसे पहले स्केल होता है इसका रिलेटिव मेजर एक, दो, तीन, चार्प पीछे जाएए एक, दो, तीन, चार्प देखेए इसको बैजाते से हमें भी डी मेजर बैजाते से हमें भी वही बी फ्लाट है जो अपमें आए वही आए इसमें आप उसके बाद जो है नेक्स्ट केल हमारा है बी फ्लाट रिलेटिव मेजर एक, दो, तीन, चार्प जी मेजर इसका रिलेटिव मेजर एक, दो, तीन, चार्प देखेए इसके बाद ये फ्लाट मेजर इसका रिलेटिव मेजर एक, दो, तीन, चार्प जी मेजर इसका रिलेटिव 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 मेजर इसका रि आप देखे होंगे, जो मेजर स्केल में स्वर आ रहे हैं, वही स्वर उसका रिलेट्व माइनर में भी आ रहे हैं। इसका कहने का पतात पर यह है, जो मेजर स्केल में स्वर आते हैं, उन्ही स्वर उनको प्रयोग से उसका रिलेट्व माइनर का निर्मान होता है। Relative Minor Scale में पहला Key Note, उसके बाद Major Second, Minor Third, Perfect Fourth, Perfect Fifth, Minor Sixth, Minor Seven and Octave. एक चिज़ा और जान लिजए, relative Minor और Natural Minor में कोई फर्क नहीं, दोनुए एक जह सही रहता है, अगर आपको relative Minor आ गया तो Natural Minor आटोमेटिक आ जायेगा, वो इस वर इसमें जैसा होता है, लेकिन फर्स इतने हैं, ये major scale से उत्पन होता है वो natural के यहां से भी आपको minor scale बजाना हो रहता है आप इसको देखिए का इस बात में खास ज्यान रखिए एक major scale से में जूबी स्वर है यान उसमें sharps हो या प्लार्स हो या ना हो C major scale को अने शक क्यों natural major scale बोलते हैं इसमें किसी प्रकार कारा सेड़ी के इस्तमाल नहीं होता है इसका related minor जो ये minor है इसमें भी कोई कारा सेड़ी नहीं आता इसमें इसको natural minor scale बोलते हैं C major scale को natural major scale बोलते हैं ये minor को natural minor scale बोलते हैं इस तरह 12 scale हों को 12 major scale होता है 12 minor scale होता है उसका major scale में जितने भी sharp से अप्लैट्स आया, उसका related to minor में भी वही sharp से वही प्लैट्स आएगा, उसमें कोई और कुछ पूर्णे की जिरूत नहीं है, अगर आपको एक चीज़ है, यह जान दीजिएगा कि major scale में, कौन सा scale में कितना sharp सा आता है या कितना प्लैट्स आता है, तो उसका related to minor में भी वही sharp से वही प्लैट्स आएगा, उसको अलग से यान करने की जिरूत नहीं है, यह जिज़ ज्यान रखेगा, बिल्कुल, यह major scale का छटा स्वल जो है, related to minor का keynote होता है, वहां से प्र अगरा स्वल तक जाने से, उसका related to minor बन जाता है, related to minor में, keynote, major second, minor third, perfect fourth, perfect fifth, minor six, minor seven, and octave होता है, लेकिन major में से नहीं होता है, देखे, major में, keynote, major second, major third, perfect fourth, perfect fifth, major six, major seven and octave होता है, इसमें उसमें फार्क है, श्वार उसमें से लिया आपने, लेकिन यह का सीडियों का अधरा बद्रे हो जाने से, यह उसमें, उसका नाद में फार्क आ जाता है, यह major है, तो उसका च सब्सक्राइब आएगे, तो आपका जो है, यह minor बन जाता है, इस तरह एक major scale से, एक minor scale उत्पन होता है, उसको कहते हैं, relay to minor scale, relay to minor scale बजाने के लिए, और बहुत ही, सरल तरीका यह कहो रहे, मैं ववतारों देखी का, अभी आपने, यह आपने major बाज्यार है, यह है आपका, यह major scale है, यह major scale है, आम यहां से दो सीड़ी ओपर आएगे, यह क्या हो के मार में है, यह sharp minor scale, यहने यह का रिवेट्व मैनर है, यह दो तीन चार एक sharp, हमने इस पो चार के फित्त्रों हटा दिया, फित्त्रों हटा के यहां पर उपले रख दिया, यह दो चर्प पागे, यह यह दो, यह sharp minor हो गया, यह major scale, यह दो चार के इस पर आप जान सकते हैं, यह major scale का रिलेट्व मैनर हो जानना है, तो दो स्ट्प आगे जाएगे, यह दो स्ट्रों हो चोड़ दीजे, उदर से दो सीड़ी आगे जाएगे, उसके बाद उसका राम से यह पो कर जाएगा, पर यह आपने बजाएगे, देखो, यह major, हमने क्या किया, इसको छोड़ दिया, यह दर आगे है, अभी क्या हो मर बाते हैं, शीन शार मैनर स्केल हो गया, यह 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 का रिलेट्व मैन रही है, शीन शार मैनर हो गया, इस थरह जानकारिया रखना चाहिए, आप जैसा इस तरह यह आपको याद करना चाहिए, कौन सा major scale में कितना sharp से apply आप लाट्स आता है, contest होना चाहिए, किताब देखके पढ़ना नहीं, आपको contest हो जाना चाहिए, C में कुछ नहीं, G में 1 sharp, D में 2 sharp, Y में 3 sharp, E में 4 sharp, B में 5 sharp, F sharp में 6 sharp, F में 1 flat, B flat में 2 flat, E flat में 3 flat, A flat में 4 flat, D flat में 5 flat, यह आपको contest होना चाहिए, यह contest हो जाने से कुछ से भी major scale को आप जाने लिए, कहीं से भी आपको relative minor बजाना है, जहां सा आपको अक्मान ले, यहां सा आपको बजाना है, एक, दो, तीन, चार, चाहर सीड़ी पीछी जाए, बस्वान स बजा दिए, वह ही स्वार है, वह ही स्वार हों को उसमे इस्तमार होता है, लेकिन उसका धान चाहर बजा जाता है, तो यह है relative minor, यह बहुत ही, एक keyboard सीखने वालों को, यह minor scales का, खास कर relative minor कैसा बनता है, इसका जानकारी होना नहायत जरूरी है, वैसा तो minor scales एक हार्मोनिक minor ह होता है, एक melodic minor होता है, एक natural minor होता है, एक relative minor होता है, relative minor होता है, relative minor हो नाचरल minor का स्वालों का धांग एक ही यह यह से, छाय है कि major scale से उत्पन होता है, बस इसस तरह हर विक्ति का यह relative minor का अभ्यास करना चाहिए, पहले एक major scale को चुनिए, आप उसका relative minor का पता लगाईए, अगर गाना major में तो उसमें बजाईए, अगर minor में तो उसमें बजाईए, आप किसी भी स्वरक आप major पता लगा सकते हैं, आप जैसे भांगे आपने ये C का इसी major, ये A minor है, अगर इसका है कि आपको ये A minor का relative major पता लगाना है, तो देखे हैं, येक, दो, तीन, चाहर पीज़े C major का relative minor पता लगाना है ये 1, 2, 3, 4 पीछे, अगर minor पता लगाना है तो पीछे, major पता लगाना है तो आगे, आपका बजाता है, इस तरह आपको, का रिलेट लेध को पुल्य histó एहाँए उसके बाद में आएगा वही इससे पर और भम चुन्ट्रों का आएकश्ट स्केरिया और गासर। आएगा बस यह बात है तो मैं अगला पार्ट में आपको कुछ काश का बार में कुछ समझाओंगा यह पार्ट यही पर सम्सक्राइब करता हूं नमस्कार